Friends, welcome back in my YouTube channel V Academy. Today we will discuss about ruminal tympany or bloat. So चलें शुरू करते हैं। आज हम पढ़ेंगे bloat के बारे में। ये भी हमारी मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, वेटनरी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि bloating के बारे में शॉर्ट नोट लिखें। तो आज मैंने कोशिश की है उसको क्लियर करने की। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देखेंगे bloat का कि bloat में होता क्या है। सबसे पहले कि distension of first and second stomach. First और सेकंड Stomach की जो पार्ट्स होते हैं र्यूमन या रेटिकुलम, उसमें डिस्टेंशन हो जाती है। डिस्टेंशन मीन्स उसमें गैसेस भर जाते हैं, वो सही से उनकी जो एक्सक्रिएशंस होती है वो नहीं होती due to the accumulation of gases, मतलब गैसेस के थ्रू उनमें डिस्टेंशन हो जाती है, तो एनिमल जो हमारा होगा वो bloating कंडीशन में चला जाएगा। ये कौन कौन से Animals में होती है? It occurs in all ruminant species, common in cattle, sheep and goats. ये होती तो तकरीबन सब में ही है रूमिनेट की जो भी स्पेशीज़ हैं, मगर अक्सर करे कैटल, शीप और गोट्स में मौजूद होती है, मतलब उनमें ये बहुत बड़े केसेस होते हैं bloating के। अभी bloating के टू टाइप्स होते हैं। कौन कौन से टाइप्स होते हैं? एक को हम कहते हैं प्राइमरी bloating, दूसरे को कहते हैं सेकेंडरी bloating। प्राइमरी bloating को फ्रॉदी bloating कहते हैं, मतलब फ्रॉदी bloating ये क्यों होती है, इसका क्या काम है कि it occurs due to the over eating. जब भी एनिमल बहुत ज़्यादा खाता है, बहुत ही ओवर ईटिंग में ज़्यादा खा लेता है, लेग्यूमिनस प्लांट्स वगैरह जैसे होते हैं, मतलब फ्लावर्स या पीस, बीन्स, ये जो भी सीड्स होते हैं वो एनिमल ज़्यादा खा लेता है, या बरसीम जो मिस्री घास होता है, या फॉर्मिंग एजेंट्स में, या जो फॉर्म के जो भी मटेरियल होते हैं वो हमारी ईटिंग के जो भी दौरान हम फॉर्म देते हैं वो खा लेता है, तो एनिमल को bloating होती है। ये bloating की कंडीशन होगी प्राइमरी bloating, जिसे हम फ्रॉदी bloating भी कहते हैं, ये याद रखना है। दूसरी होती है सेकेंडरी bloating। सेकेंडरी bloating को हम कहते हैं फ्री गैस bloating या फ्री गैस bloat। इसमें क्या होता है, अभी देखा हमने देखा कि प्राइमरी में क्या होता है कि ओवर ईटिंग की वजह से एनिमल में गैसेस फंस जाती हैं, bloating हो जाती है। और सेकेंडरी में क्या होता है कि फिजिकल ऑब्स्ट्रक्शंस हो जाती है, मतलब फिजिकल ऑब्स्ट्रक्शन को कैसे हम क्लियर करें कि जैसे हमारा इसोफेगस है, माउथ में कोई सॉलिड ऑब्जेक्ट आ गया, जैसे पोटैटो है, एप्पल है, या कोई सॉलिड मटेरियल की कोई चीज़ है, वो एनिमल ने खा ली बाय चांस, तो अभी वो हमारे एनिमल के इसोफेगस में फंस जाएगी। फंस जाएगी तो एनिमल में डाइजेशन सही नहीं होगी, ब्रीथिंग सही नहीं होगी, हर चीज़ हमारी इमोबाइल हो जाएगी। तो एनिमल इस कंडीशन में सेकेंडरी bloating कहलाएगा, मतलब इसमें अभी फ्री गैस bloating है। तो ये दोनों टाइप के डिफ्रेंशिएट याद रखने हैं। उसके बाद इसके पैथोजेनेसिस क्या है कि पैथोजेनेसिस में यह है कि due to over distension pressure on chest cavity, जैसे ही डिस्टेंशन होगी, ज़्यादा से ज़्यादा एनिमल में गैसेस फंसना शुरू करेंगे तो एनिमल को चेस्ट कैविटी में प्रेशर आएगा, चेस्ट कैविटी में प्रेशर आएगा तो वहाँ पे रिस्पायरेटरी और कार्डियोवास्कुलर पे डिप्रेस होगा, क्योंकि जैसे ही एनिमल की bloating होती है या डिस्टेंशन ऑफ बेली होती है या गैसेस फंस जाती हैं तो सबसे पहले रेस्पिरेटरी पे रेस्पिरेटरी सिस्टम पे इफेक्ट होता है। उसके बाद जैसे रेस्पिरेटरी पे होता है मतलब ब्रीथिंग पे असर होता है तो फिर कार्डियोवास्कुलर हार्ट पे भी इफेक्ट होता है। तो एनिमल की जो डेथ होती है वो भी रिस्पायरेटरी या कार्डियोवास्कुलर फेल्यूर की वजह से होती है, दूसरा कोई नहीं होता। Bloating में अगर हम ज़्यादातर उसका ख्याल नहीं रखेंगे, bloating का मतलब ट्रीटमेंट इमीडिएट नहीं करेंगे तो एनिमल का कार्डियोवास्कुलर या रिस्पायरेटरी की वजह से डेथ हो जाएगी। ये इसकी पैथोजेनेसिस है। अभी क्लिनिकल साइंस क्या है यानी bloating के? क्लिनिकल साइंस में सबसे पहले distension of left side, gases यहाँ जो लेफ्ट साइड है एनिमल की वो स्वेल कर जाएगी, उसमें डिस्टेंशन होगी तो ज़ाहिर पता हम चलेगा कि ये स्वेल है, इसमें गैसेस फंसी हुई हैं। दूसरी डायसेपनिया हो जाएगी। डायसेपनिया हम बोलते हैं ब्रीथिंग को, मतलब उसमें ब्रीथिंग सही नहीं होगी, लॉस ऑफ ब्रीथिंग हो जाएगी, मतलब वो सही से सांस नहीं ले पाएगा एनिमल। तीसरी इसमें साइन होती है किकिंग एट बेली, मतलब खुद ही एनिमल अपनी बेली को, अपने पेट को किकिंग करेगा, मतलब लात मारेगा बार बार और गिर जाएगा ज़मीन पर। तो ये क्लिनिकल साइंस हैं कुछ इसकी। अभी इसकी हमें प्रॉपर ट्रीटमेंट क्या होती है, सबसे पहले हम इसमें क्या करते हैं कि एक वुडन या वुड का जो स्टिक होती है वो टाइट करते हैं माउथ में, जैसे सलाइवा बाहर आए और ब्रीथिंग कुछ हो सके। उसके बाद अगर देखा जाए कि ट्रोकर और कैनुला भी लगाते हैं, अगर मेजर केसेस में आ गया है, मतलब बहुत टाइम हो गया है bloating को, तो ट्रोकर से हम लेफ़्ट साइड पे ऐसे कट देंगे और गैसेस को बाहर निकालेंगे। ये भी एक अच्छा ट्रीटमेंट है। तीसरा जो हम यूज़ करते हैं ट्रीटमेंट के, डायरेक्ट एनिमल को हम ऑयल पिलाते हैं, दूध में मिला के ऑयल को पिलाते हैं, जैसे वो र्यूमन तक जाए और वहाँ पे विस्कस मटेरियल जैसा रोल अदा करे और एनिमल जल्दी मतलब फीसिस वगैरह बाहर निकाले और गैसेस बाहर निकल निकलती जाएँ। चौथा हम यूज़ करते हैं Stomach ट्यूब। Stomach ट्यूब हम माउथ से यूज़ करते हैं, माउथ में एंटर करते हैं इसोफेगस से र्यूमन तक, वहाँ पे हम उसको एक्सपेल ऑफ गैसेस करवाते हैं एनिमल से, जैसे उसकी ब्रीथिंग सही हो। पाँचवें नंबर पे हम उसे बी कॉम्प्लेक्स की सपोर्टिव थेरेपी में यहाँ पे विटामिन्स की इंजेक्शन्स भी लगाते हैं। तो ये था आज का टॉपिक bloating. इंशाल्लाह आपको बहुत समझ आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो kindly subscribe my channel. Thank you so much.